Hello friends, welcome to Educational Mandir. Friends, आज की वीडियो में हम RPSC assistant professor exam 2021 का History का क्वेश्चन पेपर सोल्व करेंगे। ये जो पेपर है History का सेकंड पेपर है। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने सर्वप्रथम महान अकर्मण्यता की नीति अपनाई? तो यह नीति जो है वह लॉर्ड लॉरेंस ने अपनाई थी, ऑप्शन फोर। निम्नांकित में से कौन संथाल विद्रोह का नेता नहीं था? तो संथाल विद्रोह के नेता थे सिद्धू, चांद और कानू। जगन्नाथ जो है वह नहीं थे। तो ऑप्शन थ्री जो है वह इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की? सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। निम्नलिखित समाज सुधारकों में से किसने वेदों की ओर लौटो नारा दिया? वेदों की ओर लौटो नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। गंगा नहर का उद्घाटन किसने किया? तो गंगा नहर का उद्घाटन लॉर्ड इरविन ने किया था। नेक्स्ट है, ब्रिटिश भारत की केंद्रीय व्यवस्थापिका में द्विसदनीय व्यवस्था का प्रावधान किस अधिनियम द्वारा किया गया? भारतीय सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा जो है वह किया गया था। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय आंदोलन की निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही विकल्प चुनिए। तो इनमें जो सबसे पहले नंबर पे घटना है वह है कम्युनल अवार्ड, उसके बाद मुक्ति दिवस, फिर जो है अगस्त ऑफर और फिर गांधी जिन्ना वार्ता। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित किसान आंदोलनों को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करिए तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही विकल्प चुनिए। तो इसमें जो पहले है वह नील आंदोलन है, उसके बाद चंपारण आंदोलन, फिर जो है वह है खेड़ा किसान आंदोलन और फिर रायबरेली किसान आंदोलन। तो इस तरह से जिसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन का संस्थापक था? तो भीमराव अंबेडकर जो है वह डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन के संस्थापक थे। निम्नांकित महिलाओं में से किसने भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग नहीं लिया? तो भारत छोड़ो आंदोलन में जो है वो अरुणा आसफ अली ने भाग लिया था। इसके अलावा सुचेता कृपलानी ने भी लिया था और उषा मेहता ने लिया था। बेगम रोयका ने जो है वो नहीं लिया। तो ऑप्शन थ्री जो है वह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम पुर्तगाली गवर्नर कौन था? तो प्रथम पुर्तगाली गवर्नर था फ्रांसिस्को डी अल्मेडा। निम्नांकित में से उन्नीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने किस द्वीप को स्वराज द्वीप नाम दिया? तो सुभाष चंद्र बो, बोस ने जो है वह निकोबार द्वीप को स्वराज द्वीप नाम दिया था।
1902 ईस्वी में गठित भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का अध्यक्ष कौन था? भारतीय विश्वविद्यालय आयोग का अध्यक्ष था Thomas Raleigh, option four. Next है, उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताइए जिन्होंने गवर्नर जनरल को निम्नांकित पंक्तियाँ लिखी। मैंने घुटने टेक कर रोटी मांगी, लेकिन उसके बजाय मुझे पत्थर मिला। मैं ऐसे प्रत्युत्तर से आश्चर्यचकित नहीं हूँ, ब्रिटिश राष्ट्र केवल शक्ति के सामने झुकता है। तो यह जो है वह लिखा था महात्मा गांधी ने, ऑप्शन थ्री। इंडिया लीग की स्थापना किसने की? तो इंडिया लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है, निम्नांकित क्रांतिकारियों में से अभिनव भारत संगठन की स्थापना किसने की? अभिनव भारत संगठन की स्थापना जो है वह वीर सावरकर ने की थी। किसकी सिफारिश से वीर सावरकर ने लंदन में छत्रपति शिवाजी छात्रवृत्ति प्राप्त की थी? तो बाल गंगाधर तिलक की सिफारिश से जो है वो प्राप्त की थी, ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, बंकिम चंद्र चटर्जी के उपन्यास आनंद मठ का प्रकाशन किस वर्ष हुआ? इसका प्रकाशन हुआ था अठारह सौ बयासी ईस्वी में। गुलामगिरी पुस्तक के लेखक कौन थे? गुलामगिरी के लेखक है Jyotiba Phule, option one. The great rebellion पुस्तक किसने लिखी? यह पुस्तक लिखी थी अशोक मेहता ने, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नांकित स्वतंत्रता सेनानियों में से इंग्लैंड में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने की? तो इंग्लैंड में जो है वह श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को निम्नांकित में से संविधान सभा का कार्यकारी अध्यक्ष कौन था? तो कार्यकारी अध्यक्ष जो है वह सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था, ऑप्शन वन। निम्नांकित स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने काकोरी कांड में भाग नहीं लिया? तो काकोरी कांड में भाग लेने वाले नेता थे जो क्रांतिकारी थे वे थे अशफाक उल्ला खान, राम प्रसाद बिस्मिल और राजेंद्र लाहिड़ी। राजगुरु जो थे वो काकोरी कांड में सम्मिलित नहीं थे। तो ऑप्शन फोर जो है वह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन से वर्ष में प्रथम मजदूर संगठन मद्रास श्रमिक संघ की स्थापना हुई? तो मद्रास श्रमिक संघ की स्थापना जो है वह 1918 ईस्वी में हुई थी। निम्नांकित में से all India trade union Congress के प्रथम सत्र के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके जो अध्यक्ष थे वह थे लाला लाजपत राय, ऑप्शन टू। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना जो है वह 1936 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के कौन से संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया? तो चौवालीसवें संशोधन के द्वारा जो है वह इसे हटा दिया गया। नेक्स्ट है, ब्रिटिश भारत में भारतीय सिविल सेवा परीक्षा के माध्यम से भर्ती का प्रावधान किस एक्ट के द्वारा किया गया? इसका प्रावधान किया गया चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन के द्वारा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सीटो उन्नीस सौ चौवन सही है, नाटो उन्नीस सौ उनचास ये भी सही है, वार्सा पैक्ट 1955 ये भी सही है, अंजोस उन्नीस सौ तिरपन ये जो है वो सही नहीं है। तो ऑप्शन फोर जो है वह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सी पुस्तक जेफरी चौसर द्वारा लिखित है? जेफरी चौसर द्वारा लिखित पुस्तक है कैंटरबरी टेल्स। ऑप्शन टू, कृषि उपकरण सीड ड्रिल का आविष्कार करने वाला था। तो ड्रिल का आविष्कार करने वाला था जेथ्रो टुल। नेक्स्ट है, संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थापित होने वाली प्रथम अंग्रेज बस्ती का नाम बताइए। तो प्रथम अंग्रेज बस्ती थी जेम्स टाउन। निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश था? तो प्रथम भारतीय न्यायाधीश था B N Rao. Option two. Next है, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम बैठक कहाँ हुई? तो संयुक्त राष्ट्र महासभा जो राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम बैठक है वह हुई थी लंदन में। ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन पेरिस शांति सम्मेलन का बड़े चार की परिषद का सदस्य नहीं था? तो जो नहीं था वह था सेओंजी किमिंची। ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र लिथुआनिया तथा पोलैंड के मध्य विवाद का मूल कारण था? तो इनके मध्य विवाद का मूल कारण जो था वह क्षेत्र था मेमल। ऑप्शन थ्री। निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर 1933 ईस्वी में विश्व आर्थिक सम्मेलन का आयोजन हुआ? तो विश्व आर्थिक सम्मेलन का आयोजन जो है वह हुआ था लंदन में। ऑप्शन वन। मुसोलिनी की विदेश नीति की निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही विकल्प चुनिए। तो इसमें जो है सबसे पहले जो घटना हुई थी वह हुई थी रोड्स एवं डोडेकनीज द्वीप समूह प्राप्त करना, उसके बाद फ्यूम पर अधिकार, तीसरे नंबर पे जो है वह रोम पैक्ट और फिर रोम बर्लिन दूरी। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, राष्ट्रसंघ द्वारा नियुक्त लिटन आयोग संबंधित था। तो यह संबंधित था मंचूरिया संकट से। ऑप्शन टू। 22 जनवरी 1905 को श्रमिकों द्वारा जार निकोलस द्वितीय के विरुद्ध प्रदर्शन किसके नेतृत्व में किया गया था? तो यह प्रदर्शन जो है वह फादर गेपन के नेतृत्व में किया गया था। रूस में नवीन आर्थिक नीति किसके द्वारा लागू की गई थी? तो रूस में जो नवीन आर्थिक नीति है वह लागू की गई थी लेनिन के द्वारा। नेक्स्ट है, सूची एक का सूची दो से मिलान करिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही विकल्प चुनिए। सूची एक में पुस्तकें दी गई हैं, सूची दो में उनके लेखक दिए गए हैं। तो the origins of the second world war जो पुस्तक है वह है ए जे पी टेलर की। द सेकेंड वर्ल्ड वार जो है वह है विंस्टन चर्चिल की। The origin of the world war S B Fay और द वर्ल्ड सिंस 1914 ये है डब्ल्यू सी लेंगसम। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इनमें जो सही सुमेलित नहीं है वह है जर्मनी का पुनः शस्त्रीकरण 1933, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, मार्टिन लूथर द्वारा जर्मन भाषा में अनुवादित बाइबिल जानी जाती है, सितंबर टेस्टामेंट के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट है, इटली के एकीकरण की निम्नांकित घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित करिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही विकल्प चुनिए। तो इनमें जो सबसे पहले घटना हुई थी वह थी प्लेम्बियर्स समझौता, उसके बाद जो है वह विलफ्रेंका की संधि, फिर जो है वह हुई थी ज्यूरिख की संधि और फिर सेडेवा का युद्ध। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नलिखित बुद्धिजीवियों में से अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में किसने कहा या तो मुझे स्वतंत्रता दो या मृत्यु दो? तो यह कहा था पैट्रिक हेनरी ने, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? वित्त मंत्री दिए गए हैं वह उनकी अवधि दी गई है। तो तुर्गो जो थे वह सत्रह सौ चौहत्तर से छिहत्तर ईस्वी, ये सही है। नेकर सत्रह सौ छिहत्तर से इक्यासी, ये भी सही है। केलोन सत्रह सौ तिरासी से सतासी ईस्वी, ब्रीन सत्रह सौ बहत्तर से तिहत्तर ईस्वी, ये जो है वो सही सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन फोर जो है वह इसका राइट आंसर है। प्रेसबर्ग समझौता पर हस्ताक्षर हुए, तो इस समझौते पर जो है वह हस्ताक्षर हुए थे दिसंबर 1805 को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युद्धों में से कौन सा युद्ध राष्ट्रों के युद्ध के नाम से जाना जाता था? तो राष्ट्रों के युद्धों के नाम से जो है वो जाना जाता था लिपजिंग का युद्ध, ऑप्शन वन। सेल सोल्फेरिनो का युद्ध किनके मध्य लड़ा गया? तो यह युद्ध जो है वह लड़ा गया था फ्रांस व सार्डिनिया की संयुक्त सेना और ऑस्ट्रिया के मध्य, ऑप्शन थ्री। तो आज की वीडियो में बस यहीं तक, आगे के क्वेश्चन जो है वह हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।